Hello students, welcome to the Gyan Ganga Academy's interactive classes.
Hello everyone. Today we will work in Hindi and students this is your Hindi writing book Akshar Lekhni. बच्चों आज हम हिंदी में वर्क करेंगे और ये आपकी हिंदी की राइटिंग बुक है अक्षर लेखनी। तो चलिए शुरू करते हैं। And now we are on page number twenty और अब हम आपकी हिंदी राइटिंग बुक के पेज नंबर ट्वेंटी पर हैं। तो सभी बच्चे अपनी बुक का पेज नंबर ट्वेंटी निकालेंगे। And our today's topic is घ। आज का जो हमारा Topic है वो है घ। घ से घर। घ घ से घर। इससे पहले हम क से कमल, ख से खरगोश, ग से गमला कर चुके हैं और आज हम कर रहे हैं घ घ से घर। राइट स्टूडेंट्स तो पहले हम इसको अपनी बुक में करेंगे और उसके बाद इसको हम अपनी नोटबुक में करेंगे। तो बुक में हमें कुछ पोर्शन ट्रेसिंग पे दिया गया है। पहले हम ट्रेसिंग वाला पोर्शन करेंगे, उसके बाद हम जहाँ पर ट्रेसिंग नहीं दिया होगा वहाँ पर हम डॉट्स की हेल्प से घ से घर बनाना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। घ से घर बनाने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से शुरू करेंगे। एक कर्व बनाया, फिर दूसरा कर्व बनाया और इसको यहाँ तक ले गए। फिर एक स्टैंडिंग लाइन बनाएँगे और ऊपर से स्लीपिंग लाइन, तो ये बन जाएगा घ से घर। तो बच्चों ये बन गया घ से घर। फिर इसी पैटर्न को फॉलो करेंगे। पहले एक कर्व बनाएँगे, फिर दूसरा कर्व बनाएँगे, फिर एक स्टैंडिंग लाइन, फिर ऊपर से स्लीपिंग लाइन। घ से घर, घ से घर, राइट। अब इधर चलते हैं। यहाँ पर भी हमें इसी तरीके से ट्रेसिंग दी गई है। पहले एक कर्व बनाया, फिर दूसरा कर्व बनाया और फिर स्टैंडिंग लाइन और फिर ऊपर से स्लीपिंग लाइन, घ से घर, राइट। तो ये तो हो गया आपके ट्रेसिंग। अब जहाँ पर हमें ट्रेसिंग नहीं दी गई है वहाँ पे हमें किस तरीके से बनाना है ये हम चलिए नीचे देखते हैं। यहाँ पर डॉट्स की हेल्प से हम किस तरीके से घ से घर बनाएँगे। अब देखिए यहाँ पर हम डॉट्स लगाना आपको सिखाएँगे कि किस तरीके से डॉट्स लगाने हैं। घ बनाने के लिए हमें पहला डॉट यहाँ लगाना है, one two three, three dots लगाने हैं और उसके थोड़ा सा आगे हमें वन और टू, टू डॉट्स लगाने हैं, ठीक है ना। अब हमें करना क्या है, पहले वाले डॉट से दूसरे वाले डॉट तक एक कर्व बनाना है ऐसे, ठीक है। फिर यहाँ से लेके यहाँ तक एक कर्व बनाया और इसको बीच वाली लाइन तक यहाँ तक ऐसे ले जाएँगे। फिर यहाँ से एक स्टैंडिंग लाइन बना देंगे और ऊपर से स्लीपिंग लाइन, ठीक है।
फिर इसी तरीके से यहाँ पर थ्री डॉट्स बनाएँगे और आगे टू डॉट्स लगाएँगे उसके थोड़ा से पास। तो फिर एक कर्व बनाया, दूसरा कर्व बनाया, यहाँ पर ले गए ऊपर, फिर स्टैंडिंग लाइन और ऊपर से स्लीपिंग लाइन, तो बन जाएगा घ से घर। घ बनाने के लिए टोटल हमें फाइव डॉट्स लगाने हैं। ये देखिए, यहाँ से स्लीपिंग लाइन डाल दी, ठीक है ना। तो पहले थ्री डॉट्स लगाएँगे, फिर उसके बाद टू डॉट्स लगाएँगे। एक कर्व बनाया, दूसरा कर्व, इसको यहाँ तक ले गए बीच वाली लाइन तक, और यहाँ से एक स्टैंडिंग लाइन खींच दी, तो बन गया घ से घर। तो आपको भी इसी तरीके से अपनी बुक में डॉट्स लगाने हैं और फिर डॉट्स पे इस तरीके से घ से घर बनाना है। एक कर्व बनाया, दूसरा कर्व और फिर स्टैंडिंग लाइन, ऊपर से स्लीपिंग लाइन। राइट स्टूडेंट्स, तो ये बन गया आपका घ से घर। तो इसको आप बुक में आपकी जो फाइव लाइंस हैं उसमें पहले थ्री लाइंस आपको ट्रेसिंग की दी गई हैं, पहले वो ट्रेसिंग वाली लाइंस करेंगे, उसके बाद जहाँ पर नीचे ट्रेसिंग नहीं दी गई है वहाँ पर आप इस तरीके से डॉट्स लगाकर घ से घर लिखेंगे। अब हम इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए नोटबुक में भी घ से घर लिखेंगे। And now this is your Hindi notebook, और ये अब आपकी हिंदी की नोटबुक है। हिंदी की नोटबुक में भी हमें उसी तरीके से डॉट्स लगाकर घ से घर लिखना है। तो this is घ एंड घ से घर, ये घर है, घ है और घ से घर। ठीक है बच्चों, तो मैंने यहाँ पे आपके लिए जैसे बुक में अभी आपको डॉट्स बताए थे उसी तरीके से यहाँ पर डॉट्स लगाए हुए हैं। अब यहाँ पर डॉट्स में हमें कैसे लिखना है वो चलिए आप ध्यान से देखिए। पहले डॉट से दूसरे डॉट तक एक छोटा सा कर्व बनाएँगे, फिर दूसरे डॉट से तीसरे डॉट तक, और इसको यहाँ तक लेके जाएँगे बीच वाली लाइन तक, और फिर एक स्टैंडिंग लाइन बना देंगे, ऊपर से स्लीपिंग लाइन, तो बन जाएगा घ से घर, घ से घर, घ से घर, घ से घर। राइट, तो इसी पैटर्न को आप फॉलो करेंगे डॉट्स के, और इस तरीके से अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर घ लिखेंगे। राइट, घ से घर।
राइट तो देखा आपने, इस तरीके से फाइव डॉट्स लगाकर हमने ये घ से घर लिख दिया। तो आप भी इसी तरीके से अपनी नोटबुक में डॉट्स लगाएँगे और फिर वहाँ पर घ से घर साफ़ साफ़ हैंडराइटिंग में लिखेंगे। राइट स्टूडेंट्स तो I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you and good day.
I hope you enjoyed our video. Thanks for being with us.